Welcome to Zeal4math. हम आज इस वीडियो में महाराष्ट्र टीटी का एक और क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन है, मथुरा ने एक महिला गट में महीने के पहले तीन दिनों में बिल तरतीब तीस रुपये, पैंतीस रुपये और चालीस रुपये के हिसाब से रकम जमा की है। तो इसने फरवरी 2016 इस माह में कुल कितनी रकम जमा की? तो यहाँ पर मथुरा ने पहले महीने के, फरवरी महीने के पहले ती, तीन दिन तीस, पैंतीस और चालीस इस तरह से उसने रुपये जमा किए हैं। तो ऑब्वियसली आगे के दिन वो पैसे किस तरह से जमा कर रही होगी, यह एक पैटर्न है। पाँच पाँच रुपए बढ़ रहा है हर दिन, तो अगले यानी चौथे दिन इसने पैंतालीस रुपये दिए होंगे, पाँचवें दिन इसने पचास रुपये दिए। इसी तरह ये महीने के हर दिन पाँच पाँच रुपये बढ़ाकर पैसे जमा कर रही होगी। तो ध्यान रखें, ये फरवरी महीना जो है 2016 का है और 2016 ये लीप ईयर है। 2016 ये लीप ईयर कैसे पहचाना मैंने, क्योंकि अगर आपको लीप ईयर देखना हो तो उसके लास्ट के दो डिजिट देखोगे आप 16, अगर ये 4 से डिवाइड होता है तो वो लीप ईयर फोर, ये जो 16 है टोटली डिवाइड होता है 4 से, तो ये लीप ईयर है। इसी तरह 2024 अगर आप देखोगे तो 24 ये जो है 4 से टोटली डिवाइड होता है, therefore 2024 is also a leap year. और लीप ईयर में फरवरी के महीने में 29 दिन होते हैं। तो यहाँ पर ये पहला दिन का उसका जमा रुपी है, सेकेंड दिन उसने पैंतीस रुपये जमा किए, थर्ड, फोर्थ, ठीक है, इसी तरह से ट्वेंटी नाइन्थ दिन वो पूरे जमा करेगी। और ये टोटल हमें पता करना है, सबका समेशन हमें पता करना है। तो यहाँ पर ये जो है Arithmetic progression बन रहा है। अगर आपको पता है कि Urdu में Arithmetic progression को क्या कहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर देखिए 30 और 35 के दरमियान का फ़र्क क्या है, पाँच रुपये है। 35 और 40 के दरमियान का फ़र्क पाँच रुपये है, पै-, 40 और 45 का पाँच। तो इसी तरह से दो दिन के जो अमाउंट वो जमा कर रही है, जो अमाउंट का फ़र्क है वो पाँच रुपये ही आ रहा है। तो डी हमारा क्या है, डी फाइव है। ए क्या है, पहली जो अमाउंट है पहले दिन फरवरी महीने के पहले दिन की अमाउंट 30 है। और एन यहाँ पर हमें दिया है 29। फॉर्मूला क्या है, sum S N is equal to N by two two A plus N minus one D. ठीक है, एन क्या है 29 डिवाइडेड बाय टू, टू इंटू ए क्या है, पहला, पहले दिन जो उसने रकम जमा की तीस रुपए वो ए है, ट्वेंटी नाइन माइनस वन और डी क्या है, दो दिन की जो रकम है उसके बीच का फ़र्क जो कि पाँच है। ठीक है, इसे सिंप्लीफाई करते हैं। S twenty nine is equal to twenty nine by two, ये होगा two into three zero plus twenty eight into five. इसमें से दो कॉमन लेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए इस टर्म में दो है, ट्वेंटी एट ये दो का मल्टीपल है, दो का ज़रीब है, तो इसमें से अगर दो हम कॉमन लेते हैं तो कॉमन निकलने वाला टू इस डिनोमिनेटर वाले टू से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या ट्वेंटी नाइन थर्टी प्लस ये आएगा फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट होता है, टू हमने निकाल लिया है तो यहाँ पर फोर बचेगा, into five is equal to twenty nine thirty और ये सत्तर आएगा, सत्तर जमा तीस सौ होगा, सौ ज़रब ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी नाइन हंड्रेड होगा। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन में यहाँ पर देखिए ऑप्शन थ्री पर दिया गया है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ फरवरी के महीने में कुल जमा होंगे mahila Bachat Gut में। तो चलिए यहाँ पर ऑप्शन थ्री करेक्ट है। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। वीडियो अगर आप पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.